मुर्गी फार्म, मछली फार्म, बकरी फार्म बड़ा गंदा बिजनेस है, कपड़े लत्ते खराब हो जाते हैं, समय नहीं होता है, बिल्कुल जीट जाट में है, तो घबराना नहीं है, बिजनेस आसान है, बिजनेस बढ़िया है।
के मुफ्त में प्रशिक्षण लेकर के इस कार्य को वह कर सकते हैं, उनके लिए कोई शुल्क देने की ज़रूरत नहीं है। आए, देखें, समझें, सीखें।
हिंदुस्तान में किसी कोने पे आप रहते हैं, अंत तक देखिएगा, पूरा डिटेल में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। Jai Hind, वंदे मातरम। मैं बीके सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YOUR VOICE YouTube channel पे। और दोस्तों आज हम मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसे व्यक्ति से जिनका नाम है विपिन कुमार झा, और स्वास्तिक फाउंडेशन क्या है उसका पूरा डिटेल लेंगे। और इंडिया के किसी कोने में भी आप रहते हैं तो यहाँ से आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है, पूरी जानकारी, पूरा डिटेल अब हम बात करेंगे विपिन कुमार झा जी से। तो विपिन जी नमस्कार।
नमस्कार जी, आप सबको भी।
और, और मैं ये चाहता हूँ कि क्या बिजनेस है, और आप जैसा बोल रहे हैं कि हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को, हर वर्ग को यहाँ से फ़ायदा मिल सकता है, तो प्लीज़ थोड़ा डिटेल में बताइए कि कौन सा बिजनेस है और लोगों को आपके साथ जुड़ के कैसे वो बेनिफिट मिल सकता है।
जी, मेरा एक सीधा सा स्लोगन है, समेकित पशु एवं मत्स्य पालन रोजगार का सर्वोत्तम साधन।
अच्छा अच्छा।
यह मेरा एक स्लोगन है और इसी पर मैं काम कर रहा हूँ।
हम्म।
और अभी मैं बकरी पालन का काम करीब तेईस वर्षों से कर रहा हूँ और उसके साथ साथ में इसको मैंने समेकित कर दिया।
जी जी।
इसके साथ मछली और मुर्गी का, देसी मुर्गी और देसी मछली जिसको आईएमसी के रूप में लोग जानते हैं, इनकी FARMING मैं शुरू किया हूँ और कर रहा हूँ।
अच्छा।
और मैं हर एक महीने, हमारा पिछले चार महीनों से हर माह किसानों के लिए निःशुल्क प्रशिक्षण का भी व्यवस्था मैंने कर बना रखा है यहाँ पर।
तो गाइस सबसे बड़ा पॉइंट यहाँ पे है कि आप रहते हो चाहे गुजरात रहते हो, बंगाल, उड़ीसा या आंध्र प्रदेश, हिंदुस्तान के किसी कोने में भी रहते हैं तो इनके पास निःशुल्क प्रशिक्षण की व्यवस्था की गई है और पूरा जानकारी और भी आगे वीडियो में हम लेते हैं। तो सर बताइए कुछ पूरा डिटेल में कि क्या है, कैसे लोग जुड़े, कैसे रोजगार स्थापित करें, उसके बारे में बताइए।
देखिए, आजकल एक प्रचलन बन गया है, लोग धीरे धीरे नॉन वेजिटेरियन को एक खाने के लिए जो क्रेज बनी हुई है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है।
जी। हम्म।
आने वाले दिनों में इसकी मांग और भी बढ़ती जा रही है, खास करके फेस्टिवल में तो अत्यधिक हो जाते हैं।
हम्म।
इसी को लक्ष्य बना करके यह व्यवसाय को शुरू किया गया है। लक्ष्य सीधा है, समान है, ज़रूरत हर घर में, हर प्रदेश में, हर व्यक्ति को है। उसी को ध्यान में रख करके इस व्यवसाय को बढ़ा बढ़ावा दिया गया। इस व्यवसाय में है बकरी पालन। बकरी पालन को मुख्यतः मांस के लिए लोग पालते हैं। इसकी बकरे के मांस का मांग सर्वाधिक है अपने बिहार में, बिहार के बाहर भी और हमारे भारतवर्ष के बाहर भी इसका मांग अत्यधिक है। इसके साथ साथ चिकन, चिकन में भी तरह तरह की नस्ल की मुर्गियां को भी लोग FARMING कर रहे हैं, पालन कर रहे हैं। जैसे हमारे यहाँ है आपका देसी, देसी में है बनराज है, कड़कनाथ है, सोनाली है, फिर अपना देसी है, ये सब ऐसे और असील है। तीन चार वैरायटी की ऐसी मुर्गियां हैं जिसका मांग ज़्यादा है। उसी तरह से मछली का भी मांग हमारे यहाँ, हमारे बाज़ार में अत्यधिक हो रही है। मछली में रेहू, कतला, ग्रास कार्प, इन सारी मछलियों का अत्यधिक डिमांड है और सालों भर है। व्यक्ति जितना उत्पादन करेंगे उनको इसमें अच्छा खासा मुनाफा के साथ उनकी बिक्री हो जाती है आसानी से।
मैं एक चीज़ पूछना चाहूँगा यहाँ पे कि इस बिजनेस को आप जैसा बता रहे हैं, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। सबके पास ज़मीन है आज, मतलब इन्वेस्टमेंट का 80% या एसेट लोगों का ज़मीन है, लेकिन ज़मीन से उसको ट्रेडिशनल बिजनेस खाली वो आ, मतलब धान चावल गेहूं उगा रहा है। कुछ ऐसा आइडिया बताइए कि ये बिजनेस को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, लोगों को बेसिक से बताइए थोड़ा कि वो लोग कैसे स्टार्ट करें और आपसे उनको क्या मदद मिलने वाला है।
जी, बहुत ही आपने सराहनीय सवाल ये पूछे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में। देखिए, किसान जिनके पास संसाधन है या जो इस काम को करना चाहते हैं, उनके पास कुछ कमियां होती है। अब जिन व्यक्ति के पास ज़मीन है उनके पास अनुभव नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, सबसे बड़ा वही चीज़ है।
जिनके पास अनुभव है उनके पास ये ज़मीन की कमी हो जाती है। तो समस्या कमी का कहीं ना कहीं बनी रहती है। लेकिन इसके बावजूद भी हमारा जो प्रदेश है, हमारे प्रदेश में संसाधनों की कोई कमी नहीं है। यदि व्यक्ति थोड़ी सी अनुभव को प्राप्त कर लें, थोड़ी सी जानकारी वह जुटा लें और उसके बाद एक छोटा सा, सर्वप्रथम जब आपके पास एक बीघा, दो बीघा, पाँच बीघा के आप किसान हैं, तो उसी ज़मीन पर एक छोटे से हिस्से में एक छोटा सा फार्म लगाएं।
मैं रोकना चाहूँगा आपको, फार्म लगाएं लेकिन लगाएं कैसे? सबसे बड़ी समस्या है कि किसान को पता ही नहीं है, उसको अनुभव नहीं है कि लगाऊं कैसे, इसमें मुझे कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, कैसे उसका खुदाई होगा, कैसे मुर्गियां आएंगी, कैसे मछली आएगा, इसका थोड़ा सा मैं जानकारी दीजिए।
इनकी जा, इसकी जानकारी के लिए मैं आपके चैनल के माध्यम से किसानों को बताना चाहता हूं कि मेरा यहाँ हर महीने का दो दिवसीय प्रशिक्षण, निःशुल्क प्रशिक्षण इसी कार्य के लिए दिया जाता है, जिसमें उनको कोई कॉस्ट नहीं लगेगा।
हाँ।
उनके आने जाने में, रहने खाने में जो उनको खर्चा होगा वैसे वही खर्च है।
हाँ।
इसके अलावा कोई अलग से फीस वगैरह उनको जमा नहीं दी जाएगी और इसके बारे में उनको विस्तार से बताया जाएगा। अब आपको चलते चलते आपके चैनल के माध्यम से मैं उनको ये सिर्फ संदेश ही दे सकता हूँ। पूरी जानकारी के लिए तो उनको इस संस्थान तक, उनको स्थान तक पहुँचना पड़ेगा। यहाँ पहुँचने के बाद ही उनको बेसिक जानकारी मिलेगी, प्राप्त होगी। और उसके बाद इन सारे चीज़ों को देख लेने के बाद वह धीरे-धीरे अपने यहाँ एक छोटा सा प्रोजेक्ट लगा कर के इस कार्य को करेंगे।
सबसे प्रथम इस कार्य को करने के लिए लगन होना चाहिए, मन होना चाहिए। अब ऐसा नहीं सारा संसाधन है, सब कुछ है और आपका मन नहीं है, समाज का, परिवार का, किसी और लोगों के कोई बातों में, बहकावे में लोग न आकर के इसको अच्छे से बारीकी से इसको समझ लें, उसके बाद इस कार्य को करेंगे। स्वरोजगार, यह ये क्या है? एक स्वरोजगार है। इसकी स्थापना आप अपने घर में, अपने परिवार के साथ, अपने समाज में कर सकते हैं। जहाँ इसकी उत्पादन होती है, मार्केटिंग उसी जगह हो जाती है। इससे अच्छा और क्या चाहिए? दूसरे और भी इसमें है कि इसमें किसी प्रकार का कोई कंपटीशन नहीं है। सबसे अधिक फायदेमंद वाली बात यही है कि आप जितना भी उत्पादन कर लें वह पूर्ति नहीं पड़ रही है। जितनी अभी मांग है, जितनी खपत है, उसके अनुपात में मटन का जितना मांग है 28 से 32 प्रतिशत तक आपूर्ति हो रही है। अंडे का जितना डिमांड किया जा रहा है वह आपको चौवन से छप्पन प्रतिशत तक आपूर्ति हो रही है। उसी प्रकार चिकन का भी आपूर्ति आपको पचहत्तर प्रतिशत के करीब में है। फिश का है, फिश का FARMING हमारे अन्य प्रदेशों से भी आ रही, आने के बावजूद भी आपको 60 से पैंसठ प्रतिशत तक की आपूर्ति हो पा रही है।
मतलब ये आप कहना चाहते हैं कि ऐसा रोजगार है, ग्राहक ढूंढने की जरूरत नहीं है, कस्टमर ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ रहे हैं और मतलब बिक जा रहा है माल, किसी का रुकता नहीं है।
सीधी सी या एक, एक फंडा मैं आपको बता रहा हूँ, जो दिखता है वह बिकता है। जो सामान आप रखे हुए हैं लोगों, अब आजकल अभी जो ये कोविड का समय चला, इस समय में अब सभी लोग सभी लोग सतर्क हो गए। और वह अच्छे चीज़ कहाँ मिलेगा, अच्छा चीज़ गुणवत्तापूर्ण जिसमें गुण की खान हो, वह चीज़ कहाँ मिलेगी, उसकी तलाश अब सभी लोग कर रहे हैं। छोटे बड़े हर वर्ग के लोग अब अच्छे चीज़ों को ध्यान में रख करके खरीदारी कर रहे हैं और वह उनके पास में, उनके नज़दीक में यदि यह व्यवस्था हो जाए, यह इस तरह से उपलब्धता सुनिश्चित हो जाए कि यहाँ पर यह सामान मिलता है, तो उनका बाज़ार वहीं पर शुरू हो गया। यह ऐसा उत्पाद है कि इसको बाज़ार ले जाने की ज़रूरत नहीं है, यह खुद अपने आप में एक बाज़ार है, मार्केट है। जहाँ यह होता है वहाँ पर किसी अन्य चीज़ को रखने की आवश्यकता भी नहीं होती है। आप ऐसे भी देखे होंगे जहाँ पर मांस का बाज़ार लगा हो, मछली का बाज़ार हो, वहाँ पर कोई और दुकान, अन्य दुकान नहीं मिलता है। तो व्यक्ति जहाँ पर एक फॉर्म भी खोल लेंगे, जहाँ पर ये तीनों चीज़ होगा, तो उनका एक बाज़ार बन गया।
हम्म।
तो किसान या जो खरीदार हैं, जो बायर हैं, सुबह और शाम उनके पास अपने आप पहुँच जाएंगे। बस थोड़ी सी उनको जानकारी रख करके उन लोगों को जानकारी देना है कि भाई यहाँ पर भी हमने इस तरह का फॉर्म को लगाया है, और धीरे धीरे जब लगाएंगे लोग जान जाते हैं, वह बाज़ार आपका बन जाता है।
अच्छा, तो दोस्तों आपको मछली, उसके बाद KADaknath मुर्गे हो गए, फिर देसी मुर्गा हो गया, उसके बाद बकरी पालन हो गया, इसके अलावा सर और यही तीन चीज़ है,
हाँ, ये बकरी, मछली, मुर्गी।
बकरी, मछली और मुर्गी, इस टाइप का आप स्टार्ट करना चाहते हैं FARMING या इस टाइप का बिजनेस, तो दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं सर से। और पूरा डिटेल में डिस्क्रिप्शन में मैं दिया हुआ हूँ सब कुछ, वहाँ जाके आप सब कुछ चेक कर सकते हैं। ये ज़रूरत नहीं है कि आप बिहार से हैं, ये ज़रूरत नहीं है कि आप झारखंड से हैं, हिंदुस्तान के किसी कोने में हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ आके अपना ट्रेनिंग लीजिए। ट्रेनिंग लेने के बाद अपना उत्पादन, अपना प्रोडक्शन शुरू कीजिए। और आपको बेचने की प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इसका बाजार बहुत बड़ा है, आपको हर एक चीज़ लोग अपने आप आपसे लेने के लिए आएंगे, आपको बेचने के लिए मार्केट में जाने की ज़रूरत नहीं है। एक बहुत बड़ा व्यापार, एक बहुत अच्छा व्यापार मुझे लगता है कि है, और आप लोग भी इसके साथ जुड़ के इस बिजनेस के साथ आप स्टार्ट कर सकते हैं। आपको बेसिक नॉलेज चाहिए तो सर के पास आइए और सर से पूरी जानकारी लीजिए। अगर इसके अलावा और भी कोई डिटेल चाहिए तो नंबर पर कॉल कीजिए और सर से संपर्क करिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि सब लोग हम लोग डिटेल दे चुके हैं। और आगे जो अगला सेशन आएगा ट्रेनिंग का, उसमें मैं ट्रेनिंग वाले से जो ट्रेनर ट्रेनिंग करने के लिए ट्रेनिंग आएंगे उनसे मैं आपको मिलवाने की कोशिश करूंगा कि लोग कहां कहां से आए हैं और यहां से ट्रेनिंग लेके कैसे जीवन में लाभ ले रहे हैं। तो चलिए गाइस, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस तरह का वीडियो बिजनेस अगर आप करना चाहते हैं तो सर के साथ जुड़ सकते हैं, अगर कोई अनुभव नहीं है तो। और अगर अनुभव है तो आप अपने स्टेट में, अपने एरिया में इस टाइप का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। काफ़ी प्रॉफिटेबल बिजनेस है, बेचने की कोई दिक्कत नहीं है और काफ़ी मुनाफा ये बिजनेस दे रहा है लोगों को और काफ़ी लोग इससे जुड़े हुए हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। वीडियो आ रहा है पसंद तो करते रहिए लाइक, शेयर भी करते रहिए और मेरा हौसला बढ़ाने के लिए कीजिए सब्सक्राइब। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, Jai Hind.